हमारा यह प्रयत्न है, हमारी देश में फैली हुई है ये संपदा जो किसी भी देश के अंदर इतनी प्राकृतिक संपदा नहीं है, इतनी जड़ी बूटियां नहीं हैं, इतने वृक्ष और लताओं की विविधता नहीं है, इतना कुछ होते हुए भी और हमारे पास आज ऋषियों का वो धरोहर होते हुए भी कहीं ना कहीं हम उस प्रयोग को न जान करके, कहीं ना कहीं किसी पूर्वाग्रह के वशीभूत होकर के, कहीं ना कहीं विदेशी आक्रांताओं के जो संस्कार हमारे मिले और हमने अपने संस्कार को भुला दिया, इस कारण से आज हम उन रोगों से पीड़ित हैं। मुझे बड़ा दर्द होता है, बड़ी पीड़ा होती है, दिल में एक टीस से उठती है जब मैं देखता हूँ ऐसी वनस्पतियाँ, ऐसी जड़ी बूटियाँ हमारे जंगल में भरी हुई हैं, फिर भी हम उन्हीं रोगों से जो इन जड़ी बूटियों से बीमारियाँ ठीक हो सकती हैं, उन रोगों से पीड़ित होकर के दर दर की ठोकरें खाते हुए हम भटक रहे हैं। ये हमारा दुर्भाग्य है। ऐसी स्थिति में मैं यही चाहता हूँ कि मेरे देश का प्रत्येक व्यक्ति इन जड़ी बूटियों के गुणों को जाने, स्वयं अपने जीवन को सुंदर और स्वस्थ बनाता हुआ वो दूसरे को भी स्वस्थ बनाने में सहभागी बने। यही हमारा मिशन है। जब बीमारी होती है उनसे जाकर के पूछो बीमारी की क्या पीड़ा होती है, वह वही व्यक्ति बता सकता है जो किसी बीमारी से पीड़ित है। आपके थोड़ी सी सावधानी से, थोड़े से सहयोग से यदि उसकी बीमारी दूर हो सकती है। ये सारे प्रयोग निरापद हैं। यदि वह किसी भी तरह की कोई भी चिकित्सा ले रहे हों, किसी भी तरह की कोई भी चिकित्सा करा रहे हों, फिर भी आप इन जड़ी बूटियों का प्रयोग साथ-साथ में बता सकते हैं, साथ-साथ में इन जड़ी बूटियों का प्रयोग कर सकते हैं। यह त्रिदोष नाशक है यह फल। इससे कोमल पत्तों को यदि आप उबाल करके चाय की तरह से पीते हैं, इससे तीनों दोष, कफ भी, पित्त भी और वात का भी सामन होता है, दर्द में लाभ होता है, एसिड कम होती है, इससे बलगम भी ठीक होता है। यह बहुत ही गुणकारी फल है। यह विविध गुणों से लिया हुआ यह दिव्य वृक्ष के विषय में हम जानें और इसी तरह से जड़ी बूटियों का प्रयोग अपने जीवन में करते हुए आइए प्रत्येक व्यक्ति तक इस संदेश को हम पहुंचाने का संकल्प लें और स्वयं संकल्पवान बन करके इस देश को रोग मुक्त बनने में हम कारण बने। आइए इसको हम पहचानें और औरों को सिखाएं।